हेलो दोस्तों, मैं हूं आशीष और आप सबका स्वागत है Gadget Octane में। हालांकि नया यूट्यूबर हूं, पर आपको एक बेटर से बेटर कंटेंट देने की मेरी एक ज़िम्मेदारी है। तो इसी के रिलेटेड मैं सारे कंटेंट को चुन चुन के लाता हूं ताकि आप लोगों तक एक बेटर वीडियो पहुंचा सकूं। तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और लाइक कीजिए ताकि कंटेंट दूसरे लोगों तक भी पहुंचे और वो सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं WEEKLY TECH NEWS. पहली खबर आ रही है रियलमी की तरफ से। रियलमी बुक जो कि एक लैपटॉप है रियलमी की तरफ से, जल्द ही लॉन्च होगा। आ, बताया जा रहा है कि ये इसके प्राइस और स्पेसिफिकेशंस लीक हो चुके हैं। इसमें मल्टीपल वेरिएंट होगा। जो लोअर वेरिएंट होगा उसका प्राइस बताया जा रहा है कि अराउंड फोर्टी थाउजेंड के आसपास आएगा। जो हायर वेरिएंट है वो फोर्टी थाउजेंड के एबव होगा। इसमें माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस प्री इंस्टॉल्ड आएगा और ये इंटेल के एलेवेंथ जनरेशन I three और आई फाइव प्रोसेसर के साथ आएगा। अब ये जल्द से जल्द लॉन्च होंगे और प्राइस देख के तो मुझे ये लग रहा है कि ये बेटर प्राइस है जिस तरह के कॉन्फ़िगरेशन इसमें ऐड किए गए हैं। दोस्तों, रियलमी ने अपने लैपटॉप को टीज़ कर दिया है तो रेडमी कौन सा पीछे रहने वाला है। अब बताया जा रहा है कि रेडमी अपने दो लैपटॉप्स नए लेके आएंगे। एम आई ब्रांडिंग के अंडर होंगे ये, MI NOTEBOOK PRO 14 और MI NOTEBOOK ULTRA. बताया जा रहा है कि इनमें वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट भी मौजूद होगा। अब दोनों की कड़ी टक्कर रहेगी। अब देखते हैं रेडमी और रियलमी दोनों में से कौन सा बाजी मार जाता है और क्या प्राइस पे कस्टमर को ये मौजूद करते हैं फीचर्स के साथ। दोस्तों, स्पेस ट्रैवल अब एक रियलिटी हो चुकी है। VIRGIN GALACTIC, Blue Origin और स्पेस एक्स, ये तीनों कंपनी रेस में लगी हुई है कि स्पेस ट्रैवल को अब एक रियलिटी बनाया जाए। अब बताया जा रहा है कि इसमें VIRGIN GALACTIC ने बाजी मार ली है। VIRGIN GALACTIC के फाउंडर रिचर्ड ब्रांसन, उन्होंने अपनी मेडन सक्सेसफुल फ्लाइट कंप्लीट की है एज ऑफ द स्पेस तक क्रू मेंबर के साथ, और वहां जाके वो वापस रिटर्न हुए अर्थ पे। तो ये एक बड़ी हिस्टोरिकल अचीवमेंट है उनके लिए और पूरे वर्ल्ड के लिए। तो इतना सब करने के बाद जेफ बेजोस कहाँ पीछे रहने वाले थे। उनकी जो मेडन फ्लाइट है 20 जुलाई को फर्स्ट टेक ऑफ करेगी with crew member, 4 crew members जाएंगे साथ में। और बताया जा रहा है कि ये अनपायलटेड होगा, बिना कोई पायलट के इनके जो Blue Origin स्पेसक्राफ्ट है वो टेक ऑफ करेगा और एक हिस्टोरिकल मोमेंट ये भी क्रिएट करने जाएंगे। अब देखते हैं जुलाई 20 को इसका मेडन फ्लाइट होने वाला है, तो सक्सेसफुल रहता है या नहीं। दोस्तों, फास्ट चार्जिंग का ज़माना आ चुका है। हम देख रहे हैं कि 30 watt charger, 35 watt chargers launch हो रहे हैं जल्दी, 50 वॉट तक भी आया है। अब Xiaomi ने 67 वॉट का Sonic Charge 3.0 charger launch कर दिया है।
आ, बताया जा रहा है कि ये एम आई डॉट कॉम और एम आई वेब स्टोर्स पे मिल जाएंगे आपको और इसकी प्राइस two thousand nine hundred and ninety nine बताई जा रही है। अब 67 वॉट का चार्जर तो लॉन्च कर लिया, पर अभी तक हार्डली कोई फ़ोन आया होगा जो 67 वॉट चार्ज को सपोर्ट करता है। तो उम्मीद करता हूँ कि जल्दी ऐसे कोई फ़ोन लॉन्च हो जिसमें 67 वॉट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट होता है, ताकि चार्जर लोग खरीद सके और इसका यूज़ कर सके। Join the revolution tagline use किया है ओला के सीईओ भाविश अग्रवाल ने उनके वेबसाइट पर। बताया जा रहा है कि उनके ओला इलेक्ट्रिक स्कूटर का प्री रजिस्ट्रेशन शुरू हो चुका है रुपीज़ फोर नाइन्टी नाइन में। आप उनके वेबसाइट पर जाकर प्री रजिस्टर कर सकते हैं और जो अमाउंट आपका कट होगा फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़, अगर फ्यूचर में आप उसको कैंसिल करते हैं तो फुल के फुल अमाउंट आपको रिफंड हो जाएगा ओरिजिनल मोड ऑफ ट्रांजैक्शन में। तो एक अच्छी पहल है कि ताकि जिसको इंटरेस्ट है वो पहले जाके प्री बुक करे ताकि उनको पहली प्रायोरिटी दी जाए। दोस्तों, एक ज़माना था जब हम घड़ी सिर्फ टाइम देखने के लिए यूज़ करते थे। आज पूरा वर्ल्ड चेंज हो चुका है। आज ऑर्डिनरी वॉचेस से हम स्मार्ट वॉच में मूव हो चुके हैं। अब इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ आई है, AMAZFIT GTR 2 L T E launch हो चुका है इंडिया में। इसमें कॉलिंग फीचर्स एनेबल्ड हो गए हैं। इसमें हेल्थ रिलेटेड सारे फीचर्स दिए गए हैं, S P O two monitoring, stress level, sleep level monitoring सारे दिए गए। इसके अलावा इसमें ब्लूटूथ और वाईफाई का भी सपोर्ट होगा। तो कॉलिंग फीचर्स और ये सारे हेल्थ फीचर्स के साथ ही एक अच्छा बढ़िया स्मार्ट वॉच है। अगर किसी को अमेज़फिट के प्रोडक्ट में इंटरेस्ट है तो वो जाके बाय कर सकते हैं। ये न्यूज़ सुन के सारे गेमर्स खुश हो जाएंगे। B G M I Battlegrounds Mobile India जो क्राफ्टन ऑफिशियली इंडिया में लेके आया है। अब बताया जा रहा है कि उनकी पहली ई स्पोर्ट्स टूर्नामेंट लॉन्च हो चुकी है। प्री रजिस्ट्रेशन उन्नीस जुलाई से शुरू होंगे और प्राइस मनी है इसके अंदर वन करोड़ रुपीस जो सोलह टीम के बीच में डिवाइड किया जाएगा। तो जिस जिस को इंटरेस्ट है गेम में जाके पार्टिसिपेट कर सकते हैं और प्री रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं जुलाई उन्नीस के बाद। दोस्तों, ये खबर आ रही है पोको की तरफ से। Poco F three G T edition tease हो चुका है, लॉन्च होगा जुलाई तेईस को। ये तो होना ही था। वन प्लस नोट टू आ रहा है, रियलमी ने अपने जी टी एडिशन को टीज कर दिया है, तो पोको कौन सा पीछे रहने वाला है। पोको ने ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है उनके F three G T edition जुलाई तेईस को लॉन्च होगा और इसमें alloy aluminium alloy frame use किया गया है और ड्यूअल स्पीकर्स होंगे और ये मीडियाटेक डायमेंसिटी ट्वेल्व हंड्रेड प्रोसेसर के साथ लॉन्च होगा। अब ये बताया जा रहा है कि थर्टी टू थर्टी फाइव के बीच प्राइस बीच के प्राइस में लॉन्च होगा और कड़ी टक्कर देगा वन प्लस नोट टू को। तो अब लॉन्च होने के बाद ही पता चलेगा कि दोनों में से बेटर कौन सा है, वन प्लस नोट टू या Poco F three G T edition.
आज की आखिरी खबर आ रही है एप्पल की तरफ से। एप्पल ने इंडियन स्टूडेंट्स के लिए एक नया ऑफर लॉन्च किया है। स्टूडेंट्स ही नहीं बल्कि टीचर और पेरेंट्स भी इसमें एनरोल हो सकते हैं। जो भी नए एडमिनिस्ट्रेटिव ईयर में जो भी स्टूडेंट्स एनरोल हुए हैं उनको ये ऑफ़र मिलेगा या उनके पेरेंट्स को और टीचर्स को ये ऑफ़र मिलेगा। कोई भी मैकबुक या आईपैड ख़रीदने पर उनको एयरपॉड्स फ्री मिलेगा, बिल्कुल फ्री मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छा ऑफ़र है। अगर जो भी एडमिनिस्ट्रेटिव करंट ईयर में कोई भी स्टूडेंट्स एनरोल हुए तो वो खुद अपने लिए या उनके पेरेंट्स उनके लिए या टीचर्स अपने लिए ये प्रोडक्ट खरीद कर आईपैड एयरपॉड्स फ्री में ले जा सकते हैं। तो thanks to Apple ये ऑफ़र उन्होंने इंडियन स्टूडेंट्स के लिए लॉन्च किया। तो आज की WEEKLY TECH NEWS में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं। अगर पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ शेयर, सब्सक्राइब और लाइक कीजिए ताकि मैं ऐसे कंटेंट आपके लिए बनाता रहूँ। तो till then take care, bye bye. Button को दबा के दबा के उसको तोड़ डालिए ताकि अगली खबर आ रही है REALME NOTEBOOK की तरफ से। Realme sorry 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 MI notebook cut it cut sixty seven watt dash charge launch कर दिया है। Dash charge, oh God again, cut it, sonic charge.